जय श्री राम मित्रों, आप सभी ने सुना होगा कि हिंदू धर्म में पूजा पाठ के लिए दोपहर के समय को उपयुक्त नहीं माना जाता है। आइए जानें इसके पीछे धार्मिक और ज्योतिष कारणों के बारे में। हिंदू धर्मशास्त्रों में पूजा करने के कुछ विशेष नियम बनाए गए हैं। ऐसा माना जाता है कि इन नियमों का पालन आपके घर की सुख समृद्धि को बनाए रखने में मदद करता है। पूजा पाठ एक धार्मिक प्रथा है, जिसका मुख्य रूप से दुनिया भर में हिंदुओं द्वारा पालन किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि पूजा देवताओं के सम्मान में की जाती है और किसी विशेष अवसर पर या निश्चित समय पर की गई पूजा देवताओं द्वारा भी स्वीकार होती है। वही इससे जुड़े कुछ विशेष नियम भी है जिनका हिंदू धर्म में पालन किया जाता है। ऐसे ही पूजा के एक नियमों में से है दोपहर के समय पूजा न करना। ऐसा माना जाता है कि दोपहर के समय पूजा पाठ देवताओं को स्वीकार नहीं होता है। आइए जानते हैं कि दोपहर के समय पूजन क्यों नहीं करना चाहिए। मित्रों, पूजा पाठ हिंदू धर्म के लिए दिन की आवश्यक प्रक्रियाओं में से एक माना जाता है। ऐसा करने से मन को शांत करने में मदद मिलती है और आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलती है। पूजा करने से मन को शांति प्राप्त करने में मदद मिलती है और घर में भी शांत वातावरण बनता है। पूजा एक ऐसा आयोजन है जिसमें फूल चढ़ाने से लेकर धूप प्रज्वलित करने और भोग अर्पित करने की प्रक्रिया का पालन किया जाता है। पूजा करते समय श्लोकों का उच्चारण करने से मन की शांति मिलती है। पूजा पाठ एक निश्चित दिनचर्या का पालन करने में आपकी मदद करता है। पूजा करने का सबसे अच्छा समय है वह वेद शास्त्रों के अनुसार पूजा करने के लिए सबसे अच्छा समय प्रातः काल को माना गया है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस समय तन और मन दोनों पवित्र होते हैं और हम पूरी तरह से ईश्वर में ध्यान केंद्रित कर पाते हैं। इस समय का पूजन सीधे ईश्वर तक जाता है और मन की शुद्धि में मदद करता है। ज्योतिष की माने तो दिन में पांच बार पूजा की जा सकती है। पहली पूजा ब्रह्म मुहूर्त में प्रातः चार बजकर तीस मिनट से पांच बजे के बीच। दूसरी पूजा प्रातःकाल नौ बजे तक। मध्याह्न पूजा दोपहर बारह बजे। संध्या पूजा शाम को चार तीस बजे से शाम को छह बजे के बीच किया जा सकता है। सायन पूजा रात नौ बजे तक कर सकते हैं। हालांकि व्यस्त जीवन शैली के बीच दिन में पांच बार पूजा करना कठिन है, इसलिए दिन में कम से कम दो बार ईश्वर का ध्यान ही आपको कष्टों से मुक्ति दिला सकता है।
आइए अब जान लेते हैं कि दोपहर के समय देवताओं का पूजा क्यों नहीं करना चाहिए। यदि हम ज्योतिष के नियमों की माने तो दोपहर 12 से 3 बजे का समय देवताओं के आराम का समय माना जाता है और इस समय पूजन किया जाता है तो पूजा का पूर्ण फल नहीं मिलता है। इसके साथ ही इस समय को अभिजीत मुहूर्त कहा जाता है और ये पितरों का समय माना जाता है। इस वजह से इस विशेष समय अवधि में देवताओं की पूजा का विधान नहीं है। दैनिक पूजा की जो सही विधि है, वह शास्त्रों के अनुसार नियमित प्रातःकाल पूजा करने से व्यक्ति को विशेष लाभ होता है। सुबह का शांतिपूर्ण वातावरण व्यक्ति के आभा मंडल को बढ़ाने में और ध्यान केंद्रित करने में मदद करता है। प्रातःकाल पूजा से पहले स्नान करके साफ वस्त्र धारण करें। ध्यान केंद्रित करने के लिए अपने आराध्य को ध्यान में रखकर पूर्व या उत्तर की ओर मुख करके बैठे। पूजा स्थल को साफ करें और सभी देवताओं को स्नान कराएं। पूजा के स्थान पर दीपक प्रज्वलित करें और पूजन श्रद्धा अनुसार पूजा आरंभ करें। सभी देवताओं का ध्यान करते हुए पूजन करें और दिन की शुभ शुरुआत करें। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसा लगा? अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना। धन्यवाद।